नमस्कार बच्चों, पढ़ाई द्वार द्वार के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठवीं का पाठ तेरह, खाद्य उत्पादन एवं प्रबंधन। कुल मिलाकर इस पाठ में बच्चों, किसान किस तरह से खेती करता है और वो खेती करने के लिए क्या क्या करता है, यानी क्या क्या जुगाड़ करता है, उसके विषय में आज हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। तो जैसे कि इस पाठ के नाम से ही अपने को पता है कि खाद्य उत्पादन, यानी खाद्य यानी कि हम जो भोजन ग्रहण करते हैं, चावल, गेहूँ, ज्वार, बाजरा, जो भी खाने की चीज़ें हैं, उसका उत्पादन किस तरह होता है और उत्पादन होने के साथ साथ प्रबंधन प्रबंधन यानी कि रख रखाव। खाद्य का उत्पादन करना मात्र से नहीं हो जाता, उसका प्रबंधन भी उतना ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले कि हम पढ़ेंगे कि आखिर फसल क्या होती है। तो किसी निश्चित उद्देश्य के लिए किसी स्थान विशेष पर उगाए गए एक ही प्रकार के पौधों को हम क्या कहेंगे, फसल कहेंगे। जैसे कि एक ही क्या बोलते हैं, अपन देखते हैं कि धान के धान के खेत में धान के ही पौधे लगाए जाते हैं। उसी तरह से अगर चने की खेती करें तो चने की ही खेती यानी उस जगह पर चना ही बोया जाता है। उसी तरह से अगर मान लो हम साग सब्जी के अंतर्गत भी जाते हैं तो पालक का एक पौधा नहीं लगाया जाता, असंख्य पौधे लगाए जाते हैं। इसी का मतलब है कि किसी निश्चित उद्देश्य यानी कि हमको क्या प्राप्त करना है। सबसे पहले हमको ये डिसाइड करना है कि धान की खेती करना है कि पालक की करना है। तो इसका है किसी निश्चित उद्देश्य के लिए किसी स्थान विशेष पर उगाए गए एक ही प्रकार के पौधों को हम क्या कहेंगे, फसल। अब विभिन्न प्रकार के फसलों को उगाना तथा उनसे उपज प्राप्त करना कृषि कहलाता है। यानी कृषि किसे कहते हैं, यानी कि अलग अलग तरह के यानी धान बोना है, गेहूं बोना है, गन्ना बोना है, क्या करना है, तो ये सब चीज़ों को उपज प्राप्त करना है, यानी यानी बहुत अधिक मात्रा में इसे प्राप्त करने के लिए जो कार्य किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, कृषि। चित्र में देख रहे होंगे बच्चों आप कि धान का थरहा लगाया जा रहा है। अब हम पढ़ते हैं कि मौसम के आधार पर फसलों के प्रकार। तो बच्चों जैसे आपको पता होगा कि फसल दो तरह की होती है, यानी कि खरीफ की फसल, रबी फसल। अब तीसरी फसल है जायद फसल, है ना। तो अपन सबसे पहले पढ़ते हैं कि मौसम के आधार पर फसलों के प्रकार, यानी मौसम के आधार पर जैसे कि जब जून से यानी जब जुलाई अगर में बहुत अधिक मात्रा में पानी वर्षा होती है, तो वर्षा होती है तो जिस फसल को वर्षा की अत्यधिक आवश्यकता है तो ऐसे फसल को हम कैसे यानी वर्षा की ऋतु में बोएंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं इन फसलों के लिए यानी खरीफ की फसल, तो इन फसलों के लिए अधिक मात्रा में पानी तथा ताप की आवश्यकता होती है, इन्हें वर्षा ऋतु में उगाया जाता है और इन फसलों को बोने का समय मानसून प्रारंभ अर्थात जून जुलाई एवं कटाई का समय क्या है? अक्टूबर नवंबर होता है। तो खरीफ की फसल के लिए क्या है कि उसमें हमको पानी अधिक मात्रा में चाहिए और ताप यानी सूर्य का प्रकाश भी उतना ही आवश्यक है, पानी भी उतना ही आवश्यक है और तापमान भी उतना ही आवश्यक है। तो वर्षा ऋतु में हम दोनों प्राप्त होता है। तो ऐसी यानी जो वर्षा ऋतु में जो उगाया जाता है ऐसी फसलों को हम क्या कहते हैं? खरीफ की फसल। तो उनके बोने का समय क्या है? मानसून प्रारंभ होने के पहले ही किसान क्या करता है, अपनी ज़मीन को तैयार करना चालू कर देता है, है ना। तो बोई गई है जून और जुलाई में, है ना, या तो जून में प्रारंभ में यानी बहुत समय लग जाता है, जून जुलाई तक बुआई होते रहती है। अब चार महीनों के अंतर में ये फसल तैयार हो जाती है। तो कटाई का समय क्या हो गया? अक्टूबर से नवंबर होता है। अब हम आते देखो चित्र में देख रहे होंगे खरीफ के फसल के बहुत सारे प्रकार बताए गए हैं, जैसे धान के, है ना, और मक्के का वो भी दिखाया जा रहा है, भुट्टा। तो ये सब किसकी फसल है? कपास। ये सब कौन सी फसल है? खरीफ की फसल है। अब हम दूसरे ओर आते हैं रबी की फसल में। तो रबी की फसल का क्या है, इन फसल के लिए नमी व कम तापमान की आवश्यकता है। तो अपन को क्या होता है कि जब वर्षा ऋतु के बाद में आती है ठंड की ऋतु, तो ठंड की ऋतु में ओस भी गिरती है। तो ओस से क्या हो जाता है, हमारी भूमि नमी यानी नमी प्राप्त कर देती है और तापमान भी कम ज़्यादा होते रहता है। तो क्या होता है, रबी की फसल के लिए आवश्यक है तापमान की कमी और नमी, तो इन्हें हम शीत ऋतु में उगाते हैं और इनको बोने का समय है अक्टूबर नवंबर तथा कटाई का समय क्या है, वही चार महीने के अंतराल में ये फसल तैयार हो जाती है। तो मार्च और अप्रैल में इनकी कटाई होती है। तो ये कौन कौन सी फसल है? सरसों की, और आप देखे होंगे कि क्या है, धनिया, हमें फल धनिया इसी समय में प्राप्त होता है, है ना, और आलू, और क्या है, गेहूँ। तो रबी की फसल के प्रकार क्या क्या है? गेहूँ, मस्टर्ड यानी कि राई, सरसों, और कोरिएंडर यानी धनिया, और ओट्स। तो अब हम आते हैं तीसरी फसल है जायद फसल। बच्चों ये गर्मी के दिनों में आप लोग तरबूज खाते होंगे, कलिंदर जिसे हम लोग कहते हैं, खरबूजा, है ना, और क्या खाते हैं, वो ककड़ी आती है जो रेती में उगाई जाती है। तो कुछ जो फसल है वो उनका पैदावार का समय, उनकी जलवायु है, शुष्क जलवायु अच्छी होती है। तो कुछ फसलों की पैदावार शुष्क जलवायु में अच्छी होती है। इन्हें प्रायः कब बोया जाता है? दिसंबर से फरवरी के महीने में बोया जाता है तथा मार्च से मई के महीनों में इन ये फसल तैयार हो जाती है। तो ऐसी फसल क्या कहलाती है? जायद फसल। तो जायद फसल के प्रकार हैं सूरजमुखी, जिससे तेल भी हमें प्राप्त होता है, सनफ्लावर ऑयल, मूंगफली, उससे भी हमें तेल प्राप्त होता है, ककड़ी, तरबूज और खरबूज, ये हमें गर्मी के दिनों में पानी की सप्लाई पूरी करते हैं हमारे शरीर में, तो इनमें बहुत अधिक मात्रा में पानी होता है।
और ये फ़सल बोई जाती है जैसे ककड़ी, तरबूज और खरबूज नदी के किनारों में बोई जाती है क्योंकि इन्हें अत्यधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है। तो शुष्क जलवायु चाहिए और पानी अत्यधिक मात्रा में चाहिए ककड़ी, तरबूज और खरबूज को, और ये हमारे गर्मी में हमारे शरीर के अंदर के पानी की कमी को पूर्ति करते हैं। तो ऐसी फ़सलें जो होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, जिन्हें शुष्क जलवायु की आवश्यकता होती है, जायद फ़सलें कहते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं कि कृषि की पद्धतियों पर। तो क्या-क्या पद्धति अपना कर किसान खेती करता है। तो बच्चों, कृषि की पद्धतियाँ हैं भूमि अथवा मिट्टी की तैयारी, भूमि का चयन, यानी किसान क्या करता है, सबसे पहले मिट्टी को तैयार करता है, भूमि का चयन करके मिट्टी की तैयारी करता है। फिर वो बीजों का चयन करता है, यानी कि किस तरह के बीज अच्छे होते हैं, खाद कब देना है, सिंचाई कैसे करना है, निंदाई और खरपतवार को किस तरह से नियंत्रित करना है, और फसल की कटाई और भंडारण, ये है हमारी कृषि की पद्धतियाँ। तो सबसे पहले हम आते हैं भूमि की तैयारी पर। किसान अपनी फसल के भरपूर उत्पादन के लिए ऐसी उपयुक्त भूमि का चयन करता है जिसमें बीज आसानी से अंकुरित होकर वृद्धि कर सके तथा उन्हें आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व, पानी एवं वायु मिल सके। ये सारी चीज़ें उसे मिट्टी प्रदान करेगी। तो सबसे पहले वो एक अच्छी से अच्छी भूमि तैयार यानी कि चयन करता है कि उसमें वो अच्छे से अच्छी फसल को तैयार कर सके। अब भूमि की तैयारी के सबसे पहले चरण में खेत में जुताई की जाती है। इसके लिए वो तैयार या तो पारंपरिक हल का प्रयोग करेगा अथवा मिट्टी को पल, पलट कर हल का, मिट्टी पलट हल का प्रयोग किया जाता है। देसी हल मिट्टी को चीर देता है तथा मिट्टी पलट हल मिट्टी को चीरने के साथ साथ पलट भी देता है। बच्चों, ये तो पारं यानी कि पुरानी टेक्निक हो गई जिससे किसान करता था। आज भी जिनके पास कम ज़मीन होती है, जिसके अंदर ट्रैक्टर आसानी से नहीं घुस सकता, उस पर किसान इसी पद्धति का प्रयोग करता है, यानी कि बैलों की सहायता से हल से मिट्टी को यानी कि वो करता है और फिर जो टूटी हुई मिट्टी रहती है उसको पलटा से तोड़ता है। परंतु जिनके पास बहुत अधिक मात्रा में भूमि होती है वो क्या करते हैं, ट्रैक्टर की सहायता से मिट्टी को यानी कि क्या करते हैं, मिट्टी की जुताई यानी खे, यानी खेती में यानी जुताई करते हैं और वो साथ ही साथ मिट्टी के जो ढेले होते हैं उसको तोड़ते भी जाते हैं। तो सबसे पहले उसने क्या किया, किसान ने मिट्टी को तैयार किया। अब उसके बाद क्या करेगा वो, धान की खेती यानी भूमि अथवा मिट्टी की तैयारी। धान की खेती के पश्चात रबी फसल के लिए खेत काफ़ी कठोर हो जाता है, जिसे तैयार करने के लिए पारंपरिक पारंपरिक हल पर्याप्त नहीं होता। इसके लिए ट्रैक्टर अथवा पावर टिलर चलित कल्टीवेटर, रोटावेयर अथवा हैरो का उपयोग किया जाता है। जैसे मैंने कहा ना बच्चों कि जैसे छोटी ज़मीन जिसके पास है तो वो पारंपरिक हल का प्रयोग करेगा, परंतु यहाँ पे वो बता रहा है कि जैसे ही किसान धान की कटाई करता है तो वो देखता है कि उसकी भूमि अत्यधिक कठोर हो गई है, तो वो साधारण हल से वो काम नहीं कर पाएगी, यानी वो मिट्टी को तैयार नहीं कर पाएगा। तो वो क्या करता है, ट्रैक्टर अथवा पावर टिलर का प्रयोग करता है, जिससे कि वो जो कठोर हुई भूमि है उसको आसानी से मिट्टी को भुरभुरी बना सके। जैसे आप चित्र में देख रहे होंगे पारंपरिक हल, और इधर में यानी कि ट्रैक्टर की सहायता से वो कितने नुकीले तरह के उसको जोड़ता है ट्रैक्टर में और उससे वो खेत में हल चलाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि जुताई से आखिर लाभ क्या-क्या होता है। तो लाभ ये है कि मिट्टी क्या हो जाती है, भुरभुरी हो जाती है, जिससे कि वायु का संचार और जल धारण क्षमता बढ़ जाती है और जड़ें का आसानी से वृद्धि होती है। यानी कि मिट्टी भुरभुरी, हमने पहले भी पढ़ा है कि जड़ को क्या-क्या आवश्यक है, ऑक्सीजन भी चाहिए, तो मिट्टी अगर भुरभुरी रहेगी तो वायु का संचार आसानी से होगा और जल धारण क्षमता यानी कि उसको जल को पकड़ कर अपने पास में रखने की क्षमता उसमें बढ़ जाएगी, और जब वायु और जल दोनों मिल जाएगा तो वो जड़ें आसानी से वृद्धि करेगी। और दूसरा क्या होता है, मिट्टी में बहुत से घास फूस और काटी गई फसल के जो जड़ें रहती हैं यानी अवशेष मिट्टी में पहले से रहते हैं, तो वो जब उसमें हल चलता है तो वो क्या बन जाते हैं, खाद बन जाते हैं। और जुताई से खेत के मिट्टी के जो बड़े-बड़े ढेले निकल आते हैं, बीज बोने तथा सिंचाई के लिए इन ढेलों को तोड़कर समतल करना आवश्यक होता है और इस कार्य के लिए लकड़ी का पलटा अथवा सुहागा का प्रयोग किया जाता है। यानी कि जब किसान खेत में हल चला रहा है तो हल चलाता है तो मिट्टी के बड़े-बड़े ढेले हो जाते हैं जो कि बीज बोने में कठिनाई उत्पन्न करते हैं। तो इन ढेलों को तोड़ने का काम कौन करता है, ये जो पलटा दिख रहा है ना बच्चों चित्र में, वह यह कार्य करता है। अब किसान ने भूमि का चयन भी कर लिया, भूमि में जुताई भी कर ली, है ना। अब वो क्या कर रहा है, उसमें बोने के लिए बीजों का चयन कर रहा है। तो जिस फसल के पौधे उगाना है उसके पूर्णतः स्वस्थ अंकुरण क्षमता वाले रोग प्रतिरोधक बीजों का चयन किया जाता है। अच्छी पैदावार के लिए समुन्नत अथवा संकरित बीजों का उपयोग किया जाता है ना। समुन्नत या संकरित बीजों का यानी कि जो अधिक से अधिक पैदावार दे सके, ऐसे बीजों का चयन किसान करता है।
तो बीजोपचार क्या है? बीजों में फफूंद अथवा अन्य रोगाणुओं के बीजाणु तथा अथवा अंडे लगे हो सकते हैं, जो इसके अंकुरण को प्रभावित कर सकते हैं। तो बीजों को बुवाई के पूर्व फफूंदनाशी अथवा रोगाणुनाशी के हल्के घोल से उपचारित कर लेना क्या कहलाता है? बीजोपचार कहलाता है। तो बुवाई के पूर्व बीजों को रोज रोग से मुक्त करना, जिससे कि शीघ्र अंकुरण के लिए उसको तैयार किया जाए, ऐसी गतिविधि क्या कहलाती है? बीजोपचार कहलाती है। अब बीजों की बुवाई, तो बीजों को खेत में अंकुरण हेतु डालने की जो क्रिया है वो क्या कहलाती है? बुवाई कहलाती है। बुवाई में यह ध्यान रखना चाहिए कि बीजों को अंकुरण के लिए पर्याप्त नमी, वायु, प्रकाश मिलता रहे। तो बीजों को जो बोने की अलग-अलग पद्धति होती है, उसमें एक पद्धति है छरहटा। तो इस विधि में क्या करता है किसान, हाथों से पूरे खेत में बीज को छिड़कता है तथा इसके बाद खेत की जुताई कर दी जाती है, जिससे कि बीज मिट्टी के अंदर दब जाए। तो इस विधि के द्वारा कम समय में बड़े क्षेत्र की बुआई की जा सकती है। धान्य फसलों की बुआई छरहटा विधि के द्वारा की जाती है। और दूसरी विधि है रोपण विधि। रोपण विधि यानी जैसे कि कुछ फसल जैसे प्याज, मिट्टी, मिर्च, टमाटर, गोभी, भटा आदि के जो बीज हैं खेत अथवा ज़मीन में सीधे नहीं बोए जाते, बल्कि उनके बीजों को पहले रोपनी अथवा नर्सरी में छोटी-छोटी क्यारियों में उगाया जाता है। जब इसके छोटे-छोटे पौधे यानी थरा तैयार हो जाता है, तब स्वस्थ पौधों को छांटकर खेत में उचित दूरी पर इसको लगा दिया जाता है। तो इस विधि को क्या कहते हैं? रोपण विधि। तो हमारे जो छत्तीसगढ़ में, हमारे प्रदेश में जहाँ पानी की पर्याप्त उपलब्धता है एवं सिंचाई की समुचित साधन होती हैं, वहाँ जो धान की बुआई होती है ना, वो इस रोपण विधि के द्वारा ही की जाती है। अब किसान ने क्या कर लिया, बीज भी बो दिया, अब वो खाद का चयन करता है। तो खाद के प्रकार हैं गोबर खाद, कंपोस्ट खाद और वर्मी कंपोस्ट। तो गोबर खाद यानी इसमें पशुओं के गोबर को गड्ढे में दबाकर सड़ाने की क्रिया से तैयार किया जाता है। इसमें पर्याप्त पोषक तत्व होते हैं। और कंपोस्ट खाद क्या है? यह खाद कूड़ा करकट, पौधों तथा पशुओं के अवशेष आदि को गड्ढे अथवा विशेष रूप से बनाई गई टंकियों में सड़ाकर तैयार किया जाता है। इसमें पशुओं के गोबर तथा मलमूत्र कम मात्रा में होते हैं, किंतु इसमें भी गोबर खाद की तरह पर्याप्त पोषक तत्व होते हैं।
अब केंचुआ खाद यानी वर्मी कंपोस्ट, जैव अपशिष्ट को शीघ्रता से अपघटित करने के लिए केंचुए का उपयोग किया जाता है। केंचुआ मिट्टी में उपस्थित सड़े गले अपशिष्ट को खाते हैं और मल के द्वारा इन्हें जैविक खाद के रूप में निकालते हैं, तो इन्हें केंचुआ खाद या वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम आदि पोषक तत्व बहुत बहुत अधिक मात्रा में होते हैं। तो यह अभी हमने पढ़े खाद के प्रकार। अब हम आगे आते हैं उर्वरक। अभी हमने जो इसके पहले खाद पढ़ा वो सब प्राकृतिक थी। अब आते हैं उर्वरक पर। तो भूमि में कुछ विशेष पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम की पूर्ति के लिए किसान रासायनिक पदार्थों का उपयोग करते हैं, उन्हें उर्वरक कहते हैं। यानी कि उर्वरक में अधिकतर यानी रासायनिक पदार्थ होते हैं। तो भूमि यानी कि जैसे नाइट्रोजन और उर्वरक, तो ये पौधे को नाइट्रोजन तत्व की पूर्ति, यानी जो नाइट्रोजन उर्वरक है वो क्या करता है, पौधों में नाइट्रोजन तत्व की पूर्ति करते हैं। जैसे urea, ammonia sulphate, ammonium nitrate आदि, ये सब नाइट्रोजन उर्वरक है। तो ये नाइट्रोजन उर्वरक किसमें लगते हैं, पत्तियों वाली फसलों में, जैसे कि पत्ता गोभी, पालक आदि के लिए कौन सा उर्वरक आवश्यक है, नाइट्रोजन उर्वरक। तो इससे क्या होते हैं, पौधे तेजी से वृद्धि करते हैं। अब फॉस्फेटी उर्वरक, ये फॉस्फेटी उर्वरक जैसे नाम से ही पता है कि किस पौधों में फास्फोरस की कमी को पूरी करते हैं, तो इनकी आवश्यकता होती है दलहन के लिए। दलहन यानी जैसे हमने दाल होती है ना, दाल जैसे कैल्शियम सुपर फॉस्फेट इस वर्ग के उर्वरक है। अब पोटेशियम ही उर्वरक, तो ये पौधे में पोटेशियम तत्व की पूर्ति करते हैं। तो जैसे कंद वाली, जैसे जिसके अंदर में जड़ कंद के समान होते हैं ना, जैसे शकरकंद वाली फसलों के लाभदायक होते हैं पोटेशियम उर्वरक। तो पोटेशियम सल्फेट, पोटेशियम क्लोराइड ये मुख्य पोटेशियम उर्वरक है। अब हम आगे आते हैं फसल चक्र पर। जैसे कि यहाँ पे दिया है नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक राइजोबियम जीवाणु। तो इसके लिए हम पहले चलते हैं दलहन फसल की तरफ कि एक ही फसल को बार बार बोने से भूमि की उपजाऊ शक्ति कम हो जाती है। तो भूमि की उपजाऊपन को बनाए रखने के लिए फसलों को बदल बदल कर बोना चाहिए। तो अनाज की फसलों के बाद दलहन की फसलें बोई जाती है, जिससे कि मिट्टी में नाइट्रोजन तत्व की उपलब्धता बनी रहती है। तो इसमें क्या है बच्चों, जैसे दलहन की फसल बोने के लिए बोल क्यों रहे हैं, क्योंकि दलहन की फसलों में एक विशेष प्रकार की गांठें होती हैं, जिसमें एक राइजोबियम नामक जीवाणु होता है। वो क्या करता है, एटमॉस्फेयर से यानी हमारे वातावरण से नाइट्रोजन को अपने अंदर में क्या करता है, अंदर में स्थिर करके रख देता है, यानी रोक के रख लेता है। जैसे चित्र में आपको दिखा रहा है कि इसकी गांठें में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण इकट्ठा करके रख लेता है। हमने इसके पहले में एक पाठ में पढ़े हैं छठवीं सातवीं में कि यह सहजीवी है, यानी ये फसल से कुछ चीज़ यानी मिट्टी से कुछ चीज़ प्राप्त कर रहा है और मिट्टी को कुछ चीज़ दे रहा है। तो मिट्टी से इसने बहुत कुछ लिया, परंतु मिट्टी को नाइट्रोजन की पूर्ति ये कर रहा है। तो दलहन की फसल को यानी अदल बदल कर बोने से क्या हो रहा है कि मिट्टी का उपजाऊपन बना रहा, यानी कि जब ये जड़ें हम फसल को काट लेंगे पर जड़ें तो अंदर में ही बने रहेगी और इन जड़ों में जो गांठों में स्थित नाइट्रोजन हमारे ज़मीन को उर्वरता बनाए रखेंगे। अब आते हैं हम सिंचाई पर। तो पौधों को कृत्रिम रूप से पानी की आपूर्ति करने की विधि को हम क्या कहते हैं, सिंचाई कहते हैं। सिंचाई से प्राप्त जल द्वारा पौधे खनिज लवणों का अवशोषण, प्रकाश संश्लेषण तथा जैविक क्रियाएं संपन्न करते हैं। खेतों की सिंचाई की मात्रा मिट्टी के प्र, के प्रकार तथा उगाई गई फसलों के लिए पानी की अधिक आवश्यकता पर निर्भर होती है। खरीफ की फसलों को पानी की अधिक आवश्यकता होती है और रबी की फसलों को पानी की ज़्यादा मात्रा की आवश्यकता नहीं होती। यानी सिंचाई को भी किसान सोच समझ कर करता है कि किसमें किस तरह की सिंचाई चाहिए, किस किस पौधे को अधिक पानी चाहिए और किस पौधे को कम पानी चाहिए। अब सिंचाई की नई नई तकनीक आ गई है। तो सबसे पहले स्प्रिंकलर अथवा बौछारी फव्वारा सिंचाई, जिसे आप चित्र में देख रहे हैं कि नकली बारिश। इस पद्धति में खड़ी फसल पर कृत्रिम रूप से पानी की बरसात की जाती है। अधिक दबाव पर पाइपों में पानी प्रवाहित किया जाता है, जो एक धुरी पर घूम सकने वाले बहुत से छिद्रों युक्त टोटी से फव्वारे के रूप में बाहर निकलते हैं। यानी बहुत प्रेशर से यानी पानी छोड़ा जाता है नलों में, यानी पाइप में, और वहाँ पर एक फव्वारे टाइप का अधिक छिद्र वाले वो टोटी लगा दी जाती है। तो जैसे ही प्रेशर से पानी फेंका जाता है तो वैसे ही प्रेशर से वो पानी को बाहर फेंकता है और वो घूमता जाता है, तो नकली बारिश का एक वहाँ पर वातावरण निर्माण हो जाता है। अब कि जिसको कम चाहिए वहाँ पर ड्रिप या टपक सिंचाई। इस पद्धति में पानी की सूक्ष्म छिद्र तथा ड्रिपर युक्त बंद पाइपों में दाब पंप द्वारा पौधों तक पानी को सीधे पहुँचाया जाता है। इस पद्धति से उर्वरकों तथा विभिन्न रासायनिक पदार्थों की उचित मात्रा भी पौधों तक सीधी पहुंचाई जा सकती है, यानी कि टपक यानी कि धीरे धीरे पानी पहुंचाना। अब यहाँ पे एक बात बोल रहा है कि इस ड्रिप यानी टपक सिंचाई के द्वारा किसान क्या करता है, वहाँ पर उर्वरकों को घोल देता है टंकी में और धीरे धीरे से वह उर्वरक उस पौधों तक सीधे पहुँच जाता है।
अब सिंचाई हो गई, उसके बाद में खरपतवार नियंत्रण, यानी किसान <clears throat> की जब खेत में उस पौधों के साथ में दूसरे पौधे भी जो कि अनुपयुक्त हैं, वह भी उग जाते हैं। तो ऐसे खरपतवार में पौधों की वृद्धि कम हो जाती है, यानी कि जिसका हमने धान बोया, पर वहाँ धान के साथ साथ अन्य पौधे भी उग गए हैं तो वो क्या करेंगे, वो भी पोषक तत्व खींच लेंगे और जिससे कि हमारी मेन जो उपज है, वो क्या हो जाएगी, प्रभावित होगी। तो खरपतवार से पौधों की वृद्धि कम हो जाती है, फ़सल की गुणवत्ता एवं उत्पादन भी प्रभावित होता है। कुछ खरपतवार फ़सल कटाई में व्यवधान भी उत्पन्न करते हैं तो कुछ पशुओं तथा मनुष्य के लिए विषैले भी होते हैं। तो खरपतवार यानी कि अनवांटेड चीज़, हमको जिसकी आवश्यकता नहीं है, पर वो हमारी फ़सल के साथ में उग आए हैं और वो व्यवधान उत्पन्न कर रहे हैं। तो अब उसके नियंत्रण के लिए क्या करते हैं, खरपतवारों की निंदाई हाथों द्वारा अथवा विभिन्न यंत्रों जैसे फावड़ा, खुरपी, हैरो कल्टीवेटर की सहायता से भी की जाती है। और कुछ खरपतवार को रसायनों के द्वारा भी नष्ट किया जाता है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, खरपतवार नाशी। अब जैसे खरीफ फ़सल के जो खरपतवार है वो है दूबी, सावा, कासी, मोथा, चलाई, साड़ी और सरकंडा। और रबी फ़सल में जो खरपतवार है वो है बथुआ, जंगली जई, हिरणखुरी, भांगरा और लाल दूधी। अब आते हैं हम फ़सल की कटाई एवं गहाई पर। पकने के बाद फ़सल उत्पादन को काटना फ़सल कटाई कहलाता है। फ़सलों को हाथों से हंसिया अथवा दराती द्वारा काटा जाता है। धान तथा गेहूँ की कटाई कटाई यंत्र द्वारा भी की जाती है। जैसे हमने पहले ही कहा कि जब किसान की ज़मीन छोटी है, कम है, तो वो क्या करेगा, जैसे अपनी ज़मीन को जोतने के लिए वो अपने देसी हल का प्रयोग करता है, उसी प्रकार अपनी देसी कटाई का, अगर उसकी ज़मीन छोटी है, कम फसल है, तो वो क्या करेगा, हाथों को हंसवे यानी हंसिए तथा दराती से काट लेगा। पर जिसके बहुत बड़े बड़े खेत हैं, है ना, बहुत अधिक मात्रा में उसे कटाई करना है, तो वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉनिक यानी गेहूँ की कटाई कटाई यंत्र द्वारा भी की जाती है। गहाई अथवा मथाई यानी थ्रेसिंग। फसल कटाई के पश्चात अनाज के दानों को अलग करना गहाई अथवा मढ़ाई कहलाती है। यह बेलन एवं दावन दौरी द्वारा किया जाता है। उन्नत कृषक गहाई के लिए थ्रेसर का उपयोग भी करते हैं। यानी छोटा किसान क्या करेगा, बेलन अथवा दावन से वो गहाई या मढ़ाई कर देगा, परंतु जिसके अधिक बड़े बड़े खेत खेत हैं, उन्नत कृषक यानी कि जो एकदम आधुनिक हो गए हैं, वो क्या करेंगे, थ्रेसर मशीन का प्रयोग भी कर सकते हैं फसल से दानों को अलग करने के लिए। कंबाइन एक ऐसा यंत्र है जो कटाई के साथ साथ गहाई यानी दोनों काम करता है। कटाई तो करेगा, साथ साथ बीजों को भूसे से अलग भी कर देगा।
अब किसान ने खेत फ़सल को काट लिया, अब फ़सल का संरक्षण की बारी आती है। फ़सलों को हानि पहुँचाने वाले जीव जंतु, पक्षी, कीड़े तथा बीमारी उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों जैसे जीवाणु, विषाणु तथा कवकों को पीड़क कहते हैं। यानी किसान अभी खरपतवार नियंत्रण कर ही रहा है कि उस पर जीव जंतु भी अपने आक्रमण करने लग जाते हैं। कुछ उसे खाकर तुरंत चढ़ जाते हैं और कुछ कुछ तो एक ही दिन में पूरे खेत को नष्ट कर देते हैं। तो ऐसे चीज़ों को हम क्या कहते हैं? पीड़क कहते हैं, है ना? तो जब किसान अपने खेत में क्या करेगा, काग भगौड़ा लगाता है, एक मनुष्य के जैसे पुतला बना देता है, जैसे उसे पक्षियों को बहलाने के लिए कि यहाँ पे कोई खड़ा है तो पक्षी नहीं आएँगे। अब उसके बाद में हम आते हैं, क्या है सर, यानी भंडारण का। तो किसान तथा व्यापारी क्या करते हैं, अनाज को भंडार गृह, गोदाम, कोठी, धातु से बनी कोठी अथवा साइलो में भंडारित करके रखते हैं, जिसे हम एफ सी आई यानी फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया कहते हैं। जैसे किसान क्या करता है, जब अपना धान को अलग अलग करके बोरे में भर दिया, उसके बाद वो आता है मंडी पर, है ना। मंडी पे वो अपने धान बेचता है और मंडी से सीधा धान जाता है, धान से चावल अलग किया जाता है और उसको बाद में उनको भंडार गृह यानी एफ सी आई गोडाउन भेज दिया जाता है, यानी फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जहाँ पर उसका संरक्षित करके रखा जाता है। तो घर में भी अपन लोग जब साल भर का अनाज करते हैं यानी खरीदते हैं तो उसे बड़े-बड़े ड्रमों में भरकर सुरक्षित रखते हैं ताकि उसमें कीड़े ना हो सके। कीड़े ना हो इसलिए ड्रम में भरते हैं, और हम ड्रम में इसलिए भी भरते हैं कि चूहों द्वारा उन अनाजों को नष्ट ना किया जा सके। अब ये तो हो गई हमारे धान यानी चावल गेहूँ की बात। अब हम जो साल भर अनाज खाते हैं तो क्या साल भर आलू की फसल होती है, साल भर क्या बोलते हैं हमारे आम की फसल होती है क्या? नहीं होती है। तो इन जो हमारे साग भाजी, हमारे अदरक लहसुन प्याज हो गए, हमारे सेब हो गए, है ना, ये सारी चीज़ें जहाँ रखी जाती है उन्हें हम कहते हैं कोल्ड स्टोरेज। फलों, सब्जियों तथा आलू, प्याज, लहसुन, अदरक एवं अन्य मांसल तथा शीघ्र गलने वाले उत्पादों को अधिक दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज में भंडारित किया जाता है। कोल्ड स्टोरेज का कम तापक्रम, तापमान उत्पाद अथवा तथा सूक्ष्म जीवों की जैविक क्रियाओं को मंद कर देता है, यानी समाप्त कर देता है, और इससे उत्पाद क्या होते हैं, सड़ने गलने से बचते हैं।
अब आते हैं हम फसल समुन्नति पे। सिंचाई, खाद, उर्वरक तथा कृषि पद्धतियाँ अपनाकर खाद्यान्नों का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है। उत्पादन बढ़ाने का दूसरा उपाय है उन्नत किस्मों का विकास एवं उपयोग करना। इसी प्रणाली को किस्मों का सुधार अथवा फसल समुन्नति कहा जाता है। यानी कम बीजों में अधिक पैदावार, इसे हम कहेंगे फसल समुन्नति। अब जंतुओं से प्राप्त होने वाले खाद्य पदार्थ। मनुष्य अपने भोजन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति फसलों के अतिरिक्त पशुओं तथा जंतुओं से करते हैं। शरीर की वृद्धि के लिए प्रोटीन आवश्यक है, जो हमें दालों के अतिरिक्त दूध, अंडे तथा मांस से प्राप्त होती है। हम उन सभी पशुओं को पालते हैं जिनसे हमारे भोजन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। वैज्ञानिक तौर तरीकों से पशुओं की देखभाल एवं पालने की विधि हमको हम क्या कहेंगे? पशुपालन कहते हैं। बच्चों, आप देखते होंगे कि किसान अपने घर में गाय भी रखता है, बकरी भी रखता है, मुर्गी भी रखता है, बत्तख भी रखता है, यानी वो जो जो चीज़ों को पाल सकता है वो अवश्य पालता है। अब गाय, भैंस, बकरी उसे दूध देते हैं तो बकरी उन्हें एक और <laughs> मांस भी देती है, मुर्गी उन्हें अंडा भी देती है और अन्य चीज़ भी देती है। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं? पशुपालन कहलाती है। अब दुग्ध उत्पादन पर आते हैं हम। हमारे देश में गाय तथा भैंसों की संख्या सर्वाधिक है। ये दूध देने वाले दुधारू पशु हैं जिन्हें बड़े स्तर पर डेयरी फार्म में पाला जाता है। भैंसों के अधिक दुग्ध उत्पादन देने वाली जो नस्ल है उन्हें हम मुर्रा भैंस कहते हैं। संकरण द्वारा गाय तथा भैंसों की उन्नत नस्लें विकसित की गई है। अधिक दूध देने वाली गायों की नस्लें हैं फ्रेजियन साहिवाल, होल्स्टीन फ्रेजियन तथा भैंस की जो नस्ल है उसे कहते हैं मुर्रा भैंस। तो बच्चों देखो, गांव में किसान ने तो दूध उत्पादन के लिए गाय भैंसें पाल ली, पर क्या शहर में पाल सकते हैं क्या? नहीं। तो दुग्ध उत्पादन भी बड़े स्तर पर किया जाता है, जैसे गांव से दूध को खरीद कर डेयरी में भेजकर उन्हें विभिन्न तरीके से तैयार करके अधिक दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए तरह तरह के उपचारण किए जाते हैं। तो ये जो बड़े स्तर पे किया जाता है उन्हें हम क्या कहते हैं? दुग्ध उत्पादन कहते हैं। दूसरा है कुक्कुट पालन। कुक्कुट को दिए जाने वाले भोजन में कीड़े मकोड़े, वनस्पति तथा कंकड़ रहते हैं। ये कंकड़ उनके भोजन को पीसने का कार्य करते हैं। इनके आहार में चूना पत्थर भी मिलाया जाता है जो अंडे के कवच निर्माण में सहायक होते हैं। तो बच्चों, आप देखते होंगे कि जो बहुत बड़े स्तर पर पोल्ट्री फार्म होते हैं, उसको हम इंग्लिश में पोल्ट्री फार्म बोलते हैं और हिंदी में कुक्कुट पालन। आपने अंडों का जो कवर देखा है वो किस कलर का होता है? सफ़ेद कलर का। ये होता है चूना के कारण, चूना यानी कैल्शियम, है ना। और ये जो जीव है, इन जीवों को क्या दिया जाता है? कंकड़ भी दिए जाते हैं। कंकड़ इसलिए दिए जाते हैं क्योंकि वो जो भोजन कर रहे हैं, हैं उसको पीसने का कार्य करते हैं। और चूने से क्या होते हैं? अंडे का कवच निर्माण होता है। तो कुक्कुट फार्म में डरगों में वायु के आवागमन तथा प्रकाश की उचित व्यवस्था की जाती है। पक्षियों के अपशिष्टों का उपयोग खाद के रूप में किया जाता है। अधिक अंडों की प्राप्ति तथा मांस बॉयलर के लिए संकरण तकनीक द्वारा कुक्कुट की उन्नत नस्लों का विकास किया जाता है। White Leghorn, Rhode Island red कुछ प्रमुख नस्लें यानी कुछ प्रमुख कुक्कुट की नस्लें यहाँ पर दी गई है, वो इस प्रकार है, है ना। तो हमें मुर्गी से क्या क्या प्राप्त हो रहा है? अंडे तो प्राप्त हो ही रहे हैं, साथ साथ मांस भी प्राप्त हो रहा है। अब हम आते हैं मत्स्य पालन पे। तो मत्स्य पालन यानी मछली नदियों तथा समुद्र के तटीय क्षेत्रों में रहने वाले जन समुदायों का महत्वपूर्ण भोजन है। यह जंतु प्रोटीन का एक प्रमुख स्रोत है। कॉड तथा शार्क मछलियों का तेल विटामिन डी का स्रोत है और मछलियों का उपयोग शुष्क तथा डब्बा बंद आहार के रूप में भी किया जाता है। मछलियों का उपयोग कुक्कुट तथा मवेशियों के आहार के रूप में भी किया जाता है। तो मछलियों के विभिन्न भागों जैसे पूंछ, पंख, हड्डियों का उपयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है और बड़े स्तर पर मछली पालन क्या कहलाता है? मत्स्य पालन। यानी जो मछली है वो किसका सोर्स है? प्रोटीन का सोर्स है। और जो बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं जैसे कॉड और शार्क जो मछलियाँ हैं उनका तेल विटामिन डी का प्रमुख स्रोत है। इस तरह से बच्चों देख रहे होंगे आप इस इसमें अपन ने अभी पढ़ा कि मछली की पूरा शरीर कुछ ना कुछ कहीं कुछ खाने के काम आ रहा है तो कहीं उसकी जो पूंछ और पंख और हड्डियाँ वो किसके काम में आ रही है? उर्वरक के रूप में काम आ रही है। तो कहीं उसके अंदर का जो तेल है वो विटामिन डी का तेल है। इससे बड़े बड़े यानी जो ताकत के जो कैप्सूल्स होते हैं उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। तो मछली पूर्ण रूप से हमारे लिए <clears throat> यानी उसका जो पूरा शरीर है वो हमारे लिए उपयोगी है। कहीं पे वो खाद का काम कर रहा है, कहीं वो विटामिन डी का काम कर रहा है, तो कहीं पे वो भोजन का। तो ये मछलियों को डब्बा बंद, <clears throat> आजकल तो टीवी में भी इनकी एडवर्टाइज आने लग गई है कि डब्बे बंद करके इन्हें इन्हें अपन खरीद सकते हैं। नहीं, जिस तरह हम डब्बा बंद गुलाब जामुन खाते हैं ना, उसी तरह से डब्बा बंद मछलियाँ भी भोजन के रूप में प्रयोग में लाई जा रही है। अब हम आते हैं शहद। शहद किससे प्राप्त होता है? मधुमक्खी। तो जो मधुमक्खी पालन करते हैं तो मधुमक्खी एक ऐसा कीट है जिससे हमें कि शहद प्राप्त होता है। शहद में जल भी है, शर्करा, खनिज एंजाइम पाए जाते हैं। शहद एक सुपाच्य भोजन है। खाद्य के रूप में इसका नियमित उपयोग नहीं न किया जाता है, किंतु दवा के रूप में भी यह अधिक उपयोगी है। इसका उपयोग खांसी जैसे सामान्य रोगों में भी किया जाता है। अधिक शहद प्राप्त करने के लिए मधुमक्खियों को विशेष बक्सों में पाला जाता है। कृत्रिम रूप से मधुमक्खियों को पालने की विधि को हम मधुमक्खी पालन कहते हैं। यानी जो मधुमक्खी पालन करके यानी शहद की जो काम कर रहे हैं, यानी शहद के उत्पादन में जो काम कर रहे हैं, वो कृत्रिम रूप से, यानी मधुमक्खी के छत्ता एक प्राकृतिक है, परंतु वो मधुमक्खी के छाते जैसा वातावरण अपने फार्म हाउस में बना देते हैं और वहाँ पर मधुमक्खियों को पालते हैं अधिक शहद प्राप्त करने के लिए। क्यों? क्योंकि शहद एक पूर्ण रूप से सुपाच्य भोजन भी है। इसका उपयोग खाने के लिए नहीं, वरन दवाइयों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे कि खांसी के लिए इसका अदरक के जैसे रस में शहद मिलाकर खाने से हमारी खांसी ठीक होती है। आपने देखा होगा बच्चों को खांसी की जो दवाई मीठी होती है। क्यों मीठी होती है? क्योंकि जो मीठा पदार्थ है वो जैसे ही हम पीते हैं और पीते हैं तो वो हमारे गले में चिपक जाता है, जहाँ से हमारी खांसी उत्पन्न करने वाले जंतु वहाँ पे रहते हैं, तो वो जो दवाई है वहाँ पर चिपक जाती है और उसको नष्ट कर देती है। इसलिए शहद भी उसी प्रकार का रोल प्ले करता है यहाँ पे। अब मधुमक्खी पालन में आते हैं कि प्राय वनों में पाई जाती है मधुमक्खियाँ। क्या कहाँ पाई जाती हैं? कृत्रिम प्राकृतिक रूप से वनों में पाई जाती है। ये ऊँचे वृक्षों या इमारतों पर अपना घर बनाती है, जिसे हम क्या कहते हैं? मधुमक्खी का छत्ता कहते हैं। मधुमक्खी पालन हेतु बनाए गए विशेष बक्से इनके लिए छत्तों का ही कार्य करते हैं, जो कृत्रिम रूप से मधुमक्खी पालने का कार्य करते हैं। आप चित्र में देख रहे होंगे ये प्राकृतिक है, यानी कृत्रिम है, एक जगह प्राकृतिक दिख रहा है परंतु है नहीं, वो कृत्रिम रूप से ही यहाँ पर मधुमक्खी का पालन हो रहा है। तो बच्चों यहाँ पर आज हमारा ये पाठ खाद्य उत्पादन एवं प्रबंधन समाप्त होता है। नमस्कार, धन्यवाद।